नमस्कार दोस्तों, दरभंगा रॉक्स में आपका स्वागत है। चुनाव का सीजन है और इस तरह से लगातार खुशखबरियों का मौसम है। पूर्णिया एयरपोर्ट के लिए भी खुशखबरी आ रही है। इससे पहले दरभंगा एयरपोर्ट के लिए खुशखबरी आई थी कि टेंडर का काम प्रक्रिया शुरू हो गई है, टेंडर जारी हो गया है। इसी तरह से पूर्णिया एयरपोर्ट के बारे में खुशखबरी ये है कि यहाँ पर कंसल्टेंट नियुक्त कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, सिविल इनक्लेव का जो यहाँ पर काम है अब वो एक कदम और आगे बढ़ गया है और यहाँ पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो निदेशक हैं उनकी बातचीत जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पूर्णिया के जिलाधिकारी से हुई है और एक बड़ी बैठक पूर्णिया में हुई थी। उस बैठक में कई सारी जानकारियां सामने आई हैं। सबसे बड़ी जो जानकारी है उसमें यही है कि कंसल्टेंट नियुक्त कर दिया गया है। ये मीटिंग की तस्वीर देखिए जिसमें कुंदन कुमार जो पूर्णिया के जिलाधिकारी हैं वो बैठक कर रहे हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से यह बैठक हुई जिसमें एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के निदेशक और जीएम प्रोजेक्ट के एस विजयन भी शामिल हुए और उसमें यह बताया गया कि कंसल्टेंट नियुक्ति कर ली गई है। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी जो बाधा थी निर्माण की, वो निर्माण के लिए कंसल्टेंट नियुक्त हो गया है और ये बड़ी चीज़ सामने आई और इसकी जानकारी जीएम प्रोजेक्ट के एस विजयन द्वारा बताया गया कि हवाई अड्डा के सिविल इनक्लेव और अन्य सुविधाओं के निर्माण हेतु कंसल्टेंट की नियुक्ति कर लिया गया है। ये बड़ी चीज़ सामने आई है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि इसमें क्या-क्या प्रस्ताव है। प्रस्ताव में यह है कि तमाम सुविधाओं के अलावा मल्टी लेवल पार्किंग बनाने का भी प्रस्ताव है यहाँ पर। इसके अलावा उन्होंने जो जानकारी सामने आई है उसमें यह है कि पूर्णिया एयरपोर्ट का जो सिविल इनक्लेव का निर्माण होगा वो चार भागों में इसका जो है डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला होगा आगमन, दूसरा प्रस्थान, तीसरा सिक्योरिटी होल्ड एरिया और चौथा जो है कॉन्कोर्स एरिया। यह तमाम चारों फेज, पहले फेज में ये चार चीज़ का निर्माण होगा और जो, जो अनुमान है या जो प्रस्ताव है वो सालाना 4400 हवाई जहाज़ों के मूवमेंट का प्रस्ताव है यहाँ पर, यानी कि करीबन साढ़े चार हज़ार हवाई जहाज़ों की मूवमेंट होगी सालाना, ये आकलन है। इसके अलावा जो आकलन है वो ये है कि करीब 6 लाख यात्री सालाना सफ़र करेंगे पूर्णिया एयरपोर्ट से, यानी करीब पाँच लाख अस्सी हज़ार यात्री सालाना यहाँ से ट्रैवल करेंगे, ये अनुमान है सरकार का। और अब जो कंसल्टेंट्स नियुक्त किया गया है तो उसके आधार पर ये पूरा जो है डीपीआर तैयार होगा और देखा जाएगा कि इसमें जो है इसको जो है जल्द से जल्द बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। और ये सब कुछ जो दिखाई दे रहा है, जो समय दिखाई दे रहा है, वो समय यही है कि चुनाव के मद्देनज़र इसको ले जाया गया। आपको बता दें कि दरभंगा रॉक्स ने पहले ही बताया था कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से एक टेंडर जारी हो, हो चुका है कंसल्टेंट हायरिंग की और architectural and engineering consultant service development of new civil enclave at the Purnia airport. और ये इसमें साफ साफ लिखा गया था कि पूर्णिया एयरपोर्ट के लिए जो है वो ये हुआ था और अगस्त 2023 में ये टेंडर जारी हुआ था, जिसमें कि हायरिंग के लिए इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की तरफ से यह चीज़ रखी गई थी। जुलाई अगस्त की बात है और ये फाइनल हो गया अब। और ये पूरी जो तैयारी दिख रही है सरकार की, वो कहीं ना कहीं चुनाव से प्रेरित लग रही है और चूँकि इसमें दो तीन महीने का समय लगेगा, इसलिए ये पूरी प्लानिंग के साथ, जैसे दिसंबर में इन किया तो दरभंगा एयरपोर्ट का भी सामने आया, पूर्णिया एयरपोर्ट का भी सामने आ रहा है। तो ये तमाम चीज़ें दिखा रही है कि ये शिलान्यास एक समय पर जाकर होगा और ये दिखाया जाएगा कि सरकार इसके में जो है बिहार सरकार के, के, के बिहार में जो है काम कर रही है और बिहार में दरभंगा के एयरपोर्ट का जो तोहफा है नए सिविल इनक्लेव का या पूर्णिया एयरपोर्ट के नए सिविल इनक्लेव का जो तोहफा है वो बिल्कुल एग्जैक्ट चुनाव से पहले, आचार संहिता लगने से कुछ दिन पहले देखिएगा कि ये नज़र आएगा कि ये जो है इसको खींच के यहाँ तक लाया गया है। इतना समय लगता नहीं है नॉर्मली, क्योंकि सरकार जब ठान ले कि हमें करना है और तो लेकिन ये पूरी तरह से जो है वो प्लान्ड वे में इसको खींच करके लाया गया है। तो हालांकि चलिए चुनाव ही सही, लेकिन एक अच्छी खुशखबरी आ रही कि नए साल पर एक बहुत अच्छी अच्छा तोहफा मिलने जा रहा है, बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है। दो बड़े शहर, दरभंगा को न्यू सिविल इनक्लेव का और पूर्णिया को भी जो है विमान का जो सपना है उड़ान का, वो ज़रूर पूरा होगा नए साल में। ये पूरी संभावना अब दिखाई दे रही है और जो उम्मीद लोगों की टूटती बनती रही है अब तक, वो उम्मीदें जो है वो अब एक बार फिर से बनती हुई नज़र आ रही हैं। और इस बार मजबूती के साथ जो लड़ाई लड़ी गई थी, चाहे वो सिविल सोसाइटी ने लड़ी हो, चाहे वो जनप्रतिनिधियों ने लगातार मुलाकात की जा करके दिल्ली में प्रेशर बनाया, तो ये सड़क से लेकर के जो संसद तक और जो सत्ता के गलियारों तक और ज्योतिरादित्य सिंधिया से लेकर के प्रधानमंत्री तक जो प्रेशर एक सरकार के ऊपर बनाया गया, वो उसका असर अब दिखाई दे रहा है कि पूर्णिया एयरपोर्ट में कंसल्टेंसी हायर हो गई है, तमाम तरह की बैठकें शुरू हो गई हैं और अब आने वाले दिनों में इसका जल्द ही शिलान्यास नज़र आएगा, क्योंकि प्लानिंग उसी लिहाज से देखी जा रही है कि बिल्कुल उसी टाइमिंग के हिसाब से चल रहा है सब कुछ। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हम देखते हैं दरभंगा रॉक्स। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।